हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Product Review Hub में। क्या आप भी अपने लिए एक Fully Automatic Washing Machine लेना चाहते हैं, पर ऑनलाइन और ऑफलाइन इतने सारे ऑप्शन देख के कंफ्यूज हो गए हैं कि किसमें कौन से फीचर्स थे? तो कोई बात नहीं, क्योंकि आज हम आपके लिए इस कंफ्यूजन का हल लेके आए हैं, क्योंकि हम आज आपके लिए 5 best fully automatic washing machine in India लेके आए और आपको उनको लेते टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम आपको हमारी 5 best fully automatic washing machine के बीच कंपैरिजन बताएंगे और इन सब के बेस्ट Buying Links भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी वीडियो। तो हमारी लिस्ट में 5 best fully automatic washing machine in India है। सैमसंग की Fully Automatic Washing Machine, Bosch की Fully Automatic Front Loading Washing Machine, IFB की Fully Automatic Front Loading Washing Machine, Panasonic की Fully Automatic Washing Machine और LG की Fully Automatic Top Loading Washing Machine. तो चलिए अब हम हमारी Fully Automatic Washing Machine के बीच कंपैरिजन करते हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें कंपेयर करते हैं इनकी कैपेसिटी के बेस पे। तो आपको सैमसंग और IFB की Fully Automatic Washing Machine में 6.5 kg की कैपेसिटी मिलती है, वहीं आपको Bosch में 6 kg और पैनासोनिक और LG की वॉशिंग मशीन में आपको 8 kg की कैपेसिटी मिलती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्सेस लोकेशन की। तो आपको Bosch और IFB की Fully Automatic Washing Machine में फ्रंट लोडिंग मिलती है, वहीं आपको बाकी सारी वॉशिंग मशीन में टॉप लोडिंग मिलती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पावर सेविंग गाइड इन सभी वॉशिंग मशीन को कितनी स्टार रेटिंग प्रोवाइड करती है। तो आपको सैमसंग की वॉशिंग मशीन में 3 स्टार रेटिंग मिलती है, वहीं आपको बाकी सारी वॉशिंग मशीन में 5 स्टार रेटिंग मिलती है। और जितनी ज़्यादा आपकी स्टार रेटिंग होती है उतनी ही आपकी लेस पावर कंज्यूम करती है और आपकी मनी सेव करती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्पिन स्पीड की। तो आपको Bosch और IFB की वॉशिंग मशीन में 1000 रोटेशन पर मिनट मिलता है और LG की वॉशिंग मशीन में आपको 780 RPM मिलता है और सैमसंग और पैनासोनिक की वॉशिंग मशीन में आपको 680 का रोटेशन पर मिनट मिलता है। और जितनी ज़्यादा ये स्पिन स्पीड होती है उतनी जल्दी आपके कपड़े सुखा देती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आपको इन सभी वॉशिंग मशीन में से किस किस में इनबिल्ट हीटर मिल रहा है। तो उसे बताने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लग रही है तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon, क्योंकि हम ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि आपको इनमें से किस किस में इनबिल्ट हीटर मिल रहा है। तो आपको Bosch और IFB की वॉशिंग मशीन में 20 से 95 डिग्री का टेम्परेचर सेटिंग मिलती है, जिससे आप जर्म फ्री हॉट वाटर से अपने कपड़े साफ कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ड्रम की। तो आपको इन सभी वॉशिंग मशीन में स्टेनलेस स्टील के ड्रम मिलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं वाटर कंजप्शन की। तो आपकी Bosch और IFB की वॉशिंग मशीन सबसे कम वाटर कंज्यूम करती है। ये आपके 7 से 8 लीटर पर केजी पर साइकिल वाटर कंज्यूम करते हैं। वहीं आपकी बाकी सारी Fully Automatic Washing Machine 18 से 20 लीटर पर केजी पर साइकिल वाटर कंज्यूम करती है। इसलिए अगर आपको कम वाटर कंजप्शन वाली वॉशिंग मशीन चाहिए तो आप Bosch या फिर IFB में से कुछ भी चूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आपको इन सभी वॉशिंग मशीन में कितने वॉश प्रोग्राम मिल रहे हैं। तो आपको Bosch और IFB की फ्रंट लोडिंग वॉशिंग मशीन में 15 वॉश प्रोग्राम मिलते हैं और पैनासोनिक और LG की टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन में आपको 8 वॉश प्रोग्राम मिलते हैं और सैमसंग की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में आपको सिर्फ सिक्स वॉश प्रोग्राम मिलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं मेमोरी फंक्शन की। तो आपको इन सभी फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में मेमोरी फंक्शन मिलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वारंटी की। तो आपको सैमसंग की टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन में फाइव ईयर की मोटर और टू ईयर की प्रोडक्ट वारंटी मिल रही है और Bosch में आपको ट्वेल्व ईयर की मोटर और टू ईयर की प्रोडक्ट वारंटी मिल रही है और IFB की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में आपको टेन ईयर की मोटर और स्पेयर पार्ट की और फोर ईयर की प्रोडक्ट वारंटी मिल रही है और पैनासोनिक और LG की टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन में आपको टेन ईयर की मोटर और टू ईयर की प्रोडक्ट वारंटी मिल रही है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं इन सभी वॉशिंग मशीन के प्राइस की। तो उसे बताने से पहले मैं आपको पहले ही बता दूं, इन सब के प्राइस वेरी होते रहते हैं, तो लेने से पहले एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में जाके एग्जैक्ट प्राइस ज़रूर चेक कर लें। पर इस टाइम आपको सैमसंग की ये वॉशिंग मशीन अमेज़ॉन में thirteen thousand nine hundred ninety rupees में मिल जाएगी, Bosch की twenty five thousand nine hundred ninety rupees में, IFB की twenty four thousand five hundred ninety rupees में, पैनासोनिक की twenty thousand nine hundred ninety rupees में और LG की ये फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आपको twenty four thousand one hundred ten rupees में मिल जाएगी। सो एट लास्ट हम बात करते हैं हमारी रिकमेंडेशन की। तो ऐसे तो ये सारी फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन बढ़िया है, पर आपको इनमें से सबसे बेस्ट Bosch की फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन मिलती है, क्योंकि ये आपका कम पानी कंज्यूम करती है और इसकी क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है और आपको इसमें इनबिल्ट हीटर के साथ थाउजेंड का रोटेशन पर मिनट मिल रहा है और साथ में गैल्वनाइज स्टील का ड्रम मिल रहा है, जो आपके डेलिकेट फैब्रिक के लिए बहुत बढ़िया है। पर अगर आपका बजट कम है और आपको ज़्यादा कैपेसिटी वाली वॉशिंग मशीन चाहिए तो आप पैनासोनिक की fully automatic washing machine prefer कर सकते हैं। और दोस्तों, किसी भी वॉशिंग मशीन को लेने से पहले उसकी आफ्टर सेल सर्विस अपने एरिया में ज़रूर चेक कर लें, ताकि बाद में जाके आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारी सारी best fully automatic washing machine के बाइंग लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon. और मैं मिलती हूँ आपको किसी नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ।